हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सब लोगों का study paineci में। तो आज हम आप सब लोगों को कुछ ऐसे सवाल बताएंगे जो आपके दिन प्रतिदिन हमेशा काम आते रहते हैं। प्रश्न जैसे देखिए, एक किलोग्राम का दाम चालीस रुपया है तो दो सौ ग्राम का दाम क्या होगा। यहाँ पर ऐसे प्रश्न देखिए बड़े ही आसानी से सॉल्व कर लिए जाते हैं। यहाँ पर क्या बोला है, एक किलोग्राम, तो यहाँ पर लिख लीजिएगा एक किलोग्राम का दाम कितना बोल रहे हैं, एक किलोग्राम का दाम ये बोल रहे हैं चालीस रुपया है। क्या चालीस रुपया है। आपसे क्या पूछ रहे हैं, दो सौ ग्राम का दाम क्या होगा। यहाँ पर लिख लीजिएगा दो सौ ग्राम का दाम पूछ रहे हैं, हमें क्या है नहीं मालूम है। तो यहाँ पर देखिए एक किलोग्राम का दाम कितना दिया है, चालीस रुपया। पूछ रहे हैं दो सौ ग्राम का दाम क्या होगा। तो ध्यान से आप लोग समझिएगा, एक किलोग्राम में कितना ग्राम होता है, सबसे पहले इस तरह से आप सोचिएगा, एक किलोग्राम में कितना ग्राम होता है, एक हज़ार ग्राम होता है। कितना, एक हज़ार ग्राम होता है। अब यहाँ पर देखिए एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होता है। देखिए एक हज़ार ग्राम का ही मूल्य कितना है, चालीस रुपया है। तो आपसे पूछ क्या रहा है, दो सौ ग्राम का मूल्य कितना होगा। तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, ये जो मूल्य है उसको सबसे पहले लिख लीजिएगा। यहाँ पर क्या चालीस लिख लेंगे। इसके बाद क्या यहाँ पर रुपया लिखेंगे, यहाँ पर बटे का चिन्ह लाएंगे। ये कितना था, एक हज़ार था ना, उसको नीचे लिख लीजिएगा, यहाँ पर एक हज़ार लिख लेंगे। क्या पूछा था, दो सौ ग्राम का मूल्य पूछा था, तो यहाँ पर गुणे क्या कर देंगे, दो सौ कर देंगे। ग्राम से ग्राम कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर दो जीरो है, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर भी एक जीरो से इससे कैंसिल हो जाएगा। क्या बच रहा है, चार गुणे दो बच रहा है। चार दूना कितना होता है आपका, आठ होता है। ध्यान से समझिएगा, जब आप गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो दो सौ ग्राम का दाम कितना होगा, आठ रुपया होगा। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से ऐसे प्रश्न बड़े ही आसानी से सॉल्व कर लिए जाते हैं। ये आपका देखिए अगला प्रश्न है, पाँच किलो आम का दाम क्या पचास रुपया है तो पचास किलो आम का दाम कितना होगा। तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, पाँच किलो, क्या पाँच किलो आम का दाम कितना रुपया दिया हुआ है, पचास रुपया दिया हुआ है। आपसे क्या पूछ रहा है, पचास किलो आम का दाम कितना होगा। क्या यहाँ पर आपसे पूछ रहा है पचास किलो आम का दाम कितना होगा, हमें नहीं मालूम है। अब ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर पाँच किलो आम का दाम कितना है, पचास रुपया है। तो सबसे पहले यहाँ पर क्या लिख लेंगे, पचास लिख लेंगे। इसके बाद बटे का चिन्ह लगाएंगे। यहाँ पर कितना, पाँच किलो आम का दाम पचास रुपया था, तो नीचे हम क्या पाँच लिख लेंगे, क्या पाँच किलो लिख लेंगे। अब देखिए आपसे क्या पूछ रहा है, पचास किलो आम का दाम पूछ रहा है, तो इसी में हम क्या गुणे पचास कर देंगे। अब देखिए आपका आसानी से निकल कर आ जाएगा। पाँच से हम क्या कर देंगे, पचास को काट देंगे, पाँच धाम में कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा।
अब देखिए आपका क्या पचास गुणे दस बच रहा है, पचास का गुणा दस में करेंगे कितना हो जाएगा, पाँच सौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा, पाँच सौ। यानी पाँच सौ रुपये का अगर पचास किलो आम खरीदेंगे तो कितने रुपए का मिलेगा, पाँच सौ रुपये का मिलेगा। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।